इस वीडियो में बेस्टनल टावल लगवाने के बारे में complete information दी गई है इस वीडियो में 6 points cover किये गए है 1st point बेस्टनल टावल लगवाने में किन documents की जूद पड़ेगी 2nd point कौन सी company लगवाएंगे 3rd point salary के बारे में 4th point agreement के बारे में 5th point आपके साथ किस तरह से scam या fraud हो सकता है 6th point टावल लगवाने के लिए कैसे आवेदन करेंगे सबसे पहरे बात करते हैं documents बेस्टनल टावल लगवाने के लिए आपके पास निमने documents होने चाहिए 1st आधार card, 2nd pan card, 3rd bank, passbook और checkbook 4th जिस भी plot, building या जिस जगह पे टावल लगवाना है उसके documents 5th आप NOC certificate के बारे में टेंसन मत लिजिए NOC certificate आपको बेस्टनल वालों की तरफ से उपलब्द कराया जाएगा अब 2nd point के बारे में बात करेंगे कमपनिया, मुखे रूप से 3 trusted कमपनिया हैं जो बेस्टनल टावल लगवाने का जिम्मा लेंगी 1st इंडस टावर, 2nd ATC India and 3rd digital infrastructure limited चर्चा करेंगे 3rd point salary के बारे में अगर आप ग्रामी छेत्र रूरल एरिया से बिलॉंग करते हैं और साथ ही साथ ग्रामीड और शेहरी दोनों शेत्रों पर यदि टावर में एंटीना की संख्या बढ़ती है तो आपको प्रती एंटीना पर 2000 रुपए एक्स्टा मिलेंगे और साथ ही साथ ग्रामिर और सहरी दोनों छेत्रों में 5% प्रती साल सैलरी में बढ़ुत्प्री होगी 4th point agreement के बारे में बात करेंगे जब आप टावर लगवाएंगे तो आपकी जमीन में 20 सालों का agreement हो जाएगा एक बार टावर लगने के बाद 20 साल तक आपको कुछ भी नहीं कर सकते हैं इसके बाद ही वो टावर वहाँ से हटेगा 5th point 2 आपके साथ किस तरह से scam या fraud हो सकता है आपसे बोला जाएगा कि आपको अपनी security fees 20 से 50 जावर रुपए जमा करिए तब हम आपकी जमीन, plot या building में टावर लगवा देंगे तो मैं आपको बता दूँ कि आपको एक रुपए भी किसी को नहीं देना है क्योंकि सारा खर्चा टावर लगवाने का कमपनिया खुद उठाती है या फिर आपसे बोला जाएगा कि आपको processing charger देना पड़ेगा तो उसमें भी आपको avoid करना है क्योंकि processing charge भी नहीं लगता है या फिर आपसे NOC certificate लगवाने के लिए company के करमचारी बोलेंगे कि भी या जब आप हमारी जेब गरम करोगे तब हम आपको NOC certificate बनवा के देंगे फिर भी clear कर दूँ और किसी को एक रुपए नहीं देना टावर लगवाने की सुभिता free of cost है 6. and last point online apply process मुक्रोप से तीन कंपनियों की website से आविदन करेंगे फर्स्ट GTL infrastructure जिसके link www.gtlinfra.com है सेकेंड एटीसी टावर जिसके link atctowers.in है लास्ट एंड थर्ड इंडस्टावर जिसके link इंडस्टावर से डॉट कॉम है चलिए अब आपको बारी बारी से practically online करके दिखाते हैं तो सबसे पहले आपको अपने किसी भी browser को open करना होगा हमने Google Chrome को open किया इसके बाद search box में type करेंगे www.gtlinfra.com इतना type करने के बाद सबस्टावर के लिए apply करने के लिए हम contact us में click करेंगे इसके बाद आप दो तरह से इसमें process कर सकते हैं या तो आप directly contact कर सकते हैं इन number की help से आप बातचीत कर सकते हैं या फिर जो second method है apply process apply करने के लिए नाम डालेंगे email id डालेंगे इसके बाद अपना contact number डालेंगे इसके बाद type of inquiry में हम telecom subject को select करेंगे इसके बाद आपको message वाले box में लिखना है कि सर मैं अपनी जमीन, plot या building में बेस्टनल का tower लगवाना चाहता हूँ इसके बाद submit में click कर देंगे जैसे ही submit में click करेंगे इसके बाद आपसे GTL के employee जो होंगे वो आपसे contact करेंगे या फिर आपके area में आएंगे इसके बाद आपकी जमीन या plot या building देखेंगे इसके बाद आगे का जो process है बहुत ही सरल है agreement होगा इसके बाद आपको payment मिलने लगया अब हम लोग बात कर लेते हैं atc tower के बारे में atc tower.in आपको google chrome में type करना है search कर देंगे इतना type करने के बाद इसके बाद atc इंडिया या atc tower की website आपके सामने open हो जाएगे property honors वाले section में जाना है इसके बाद third वाले option prospective property honors में हम click करेंगे basement के tower को apply करने के लिए इसके बाद scroll down करके हमें नीचे के उराना है इसके बाद यहाँ पे आपको अपना नाम अपना address वही pin code सहित इसके बाद आपकी property किस type की है building में लगवाना चाहते हो tower या plot में लगवाना चाहते हो ये details आपको collect करनी है ownership के बारे में बताना है जहाँ पे लगवार है आपकी जो जमीन या plot है वो individual है या फिर joint है या society का है या फिर government जो है वो जगह है तो आप यहाँ पे आपको ये information collect कर लेनी है इसके बाद property category के बारे में बताना होगा जो property है वो commercial है या residential है इसके बाद आपको latitude and longitude details को आपको collect करना होगा इतनी सारी information को collect करने के बाद इनकी official जो email है land.india.atctower.in इस email में आपको इन सभी documents को mail कर देना है इसके बाद ये आप से संपर्क करेंगे इसके बाद जो आगे का काम है वो बहुत ही simple है ठीक है दो वो सीधी सी बात है आपकी जमीन देखेंगे इसके बाद अगर उनको suitable लगेगा तो वो आपकी जमीन में टावल लगवा देंगे इसके बाद जो भी हमने starting में बताया है आपको कितना amount मिलेगा ये सब आपको मिलने लगेगा ठीक है इसके बाद तीसरी company के बारे में बात कर लेते हैं इंडर्स टावर के बारे में search box में इंडर्स टावर से टाइप करने के बाद इसको search कर देना होगा हमें पहली वाली लिंक इंडर्स टावर से इंडिया जर लार्जिस्ट mobile tower installation company इस वाली लिंक में हम click करेंगे इसके बाद apply करने के लिए land on us इस वाले option में click करेंगे इसके बाद scroll down करेंगे इसके बाद अपना first name, last name, email id, phone number डालने के बाद confirm and send OTP on your mobile number में click करेंगे इसके बाद OTP डालने के बाद confirm में click करेंगे, अगर OTP नहीं यह है तो recent OTP वाले option में click करके OTP दोबारा से मंगवा लेना, OTP डालना confirm में click करना इसके बाद आपको अपनी Location को Permission देने होगी Allow में क्लिक करके इसके बाद आपको अपनी Location को चेक कर लेना है इसके बाद Confirm Location में क्लिक करेंगे इसके बाद यहाँ पी बताना होगा कि मैं Honor हूँ या फिर मैं Broker हूँ या फिर Anny आप अपने according select कर सकते हैं property type में बताना होगा जहां पर लगवार है वो building है या plot है या फिर other है आप अपने according selection कर लेना ownership के बारे में बताना है कि जहां पर लगवार है वो individual एक ही विक्तिकी है जमीन या फिर joint में है या फिर other कोई region है select कर लेना category के बारे में बताना होगा कि जो जमीन है वो residential है या फिर commercial है या फिर others है आप अपने according select कर लेना ठीक है इसके बाद यहां पर clearly mention किया गया है कि कोई भी इंडेस्ट आवर का employee जो है वो आप से किसी भी type की OTP या फिर पैसे के बारे में payment के बारे में नहीं पूंसता है अगर कुछ ऐसा है तो आपको तुरंत ही report कर देना होगा ठीक है finish and submit में हम click करेंगे जैसे finish and submit में click करेंगे आगे ये company आपके address में engineer भेजेगी जगा देखेगी अगर उनको ठीक ठाक लगेगा तो आगे काम start कर देंगे आपसे फिर से बता दूँ आपको किसी को भी एक रुपए का payment नहीं करना है अगर आप कहीं पे भी payment कर रहे हैं तो इसका मतलब समझ जाए कि आपके साथ धोखा धड़ी होने वाली है